भाई और बहनों नवस्कार आज हम आप लोगों को एक बुढ़ी मा की ऐसी दुखभरी कहानी इस आल्हा के माध्यम से सुना रहे है जिसको सुनकर आपकी आत्मा हिल जाएगी दिल काप उठेगा आपको इस कहानी से एक नसिहत मिल सकती है एक चेताबनी मिल सकती है आप अपने जीवन को नरक बनने से रोक सकते हैं आल्हा कूरा सुनिये तब समझ में आएगा सुनते हैं ब्रह्मा विसनो संकर जी काप्र में पूरवक करते ध्यान विघन न कोई आने पाई गया करो गणपति भगवान एक पूढी मा दुख्यारी की जिसकी है ये दासतान के से बीता जीवन दुख में संजो बघेल करे बखान तडफा तडफा कर बेटों न जीते जीले वेठे जान दो जबान बेटे हैं इसके जो कलेउग की है संतान रूप लिए इनसानों का ये लेकिन बन गए है सेतान सुन कर के कापेग कलेजा हो जाओगे तुम हैरान सुन कर के कापेग कलेजा सुन कर के कापेग कलेजा हो जाओगे तुम हैरान व्याह हुआ था बेचारी का भीत ही पाए पांच साल मोत हो गई पती देव की संकट यान पड़ात पिकाल गुजर बसर की जंजट हो गई पास नहीं था दौलत माल दो बेटे है इस बधवा के घर की हालत है बदहाल कब तक भूके रहेंगे जिन्दा मन मैं सोचा किया खयाल घर घर करती जाड़ू पहुचा चलने लगी है रोटी दाल खूब रुलाया किसमत ने पर किसमत पर क्या करें मलाल मजदूरी और महनत करके आज लिया परवार सभाल मजदूरी और महनत करके मजदूरी और महनत करके आज लिया परवार सभाल घर माता की हसरत होती बच्चों को हम खूब बढ़ाए बिधवा भी दोनों बेटों को रही रोजी स्कूल भिजाए काट के अपना पेट बिचारी पीस समय पर भरती जाए बेटे जो पढ़ लिख जाएंगे दूंगी में इनसान बनाए मेरी आँखे बनेगे बेटे देंगे जो दुनिया दिखलाए करेंगे मेरी बढ़िया सेबा लेंगे मेरी कश्ट उठाए तरह तरह की सपने देखे अच्छा मन में लिया जगाए बेटों को ये पहली खबाए जो कुछ बचता माई था बेटों को ये पहली खिलाई बेटों को ये पहली खबाए जो कुछ बचता माई था दुख संकट में समय बीतता रोते हसते समय बिता जबान दोनों लड़के हो गए पढ़ाई इनकी दिया चुड़ाई दोनों लड़के लगे काम में राहत थोड़ी माता पाई घर घर काम जहां करती मा दिया है बेटों ने चुड़वाई बेटों के अब रिष्ते आई साधी इनकी दिया गराई दो दो बहुमे घर में आई थाट बाट माके की लाए मोज मजे का समय गुजरता नजर किसी की लगना जाए दो हपते ही सुख में बीते लड़के आपस में टकड़ां दो हपते ही सुख में बीते दो हपते ही सुख में बीते लड़के आपस में टकड़ां किया बीबियों ने बो जादू पती को लिया गुला में बना पतियों को जो कान फूकती दोनों बेटी गई बोरा दुस्मन लगने लगी है माता गलत माई को रहे बताई सच्चाई पर पढ़ गया परदा रोज बखेडा रहे बनाई अलग हो गया चोड़ता बेटा बीबी अपनी साथ लिजाई बड़ी बहुतो सातिर निकली पल पल साथ को रही सताई बासा खाना रोज खबाती बिन भरका में रही करवाए वो जूटे आरोप लगा कर पती सचुगली करती जाए वो जूटे आरोप लगा कर बो जूटे आरोप लगा कर पती सचुगली करती जाए जन मिलिया पोती ने उसकी गुणिया नामे दिया रखबाए वहू जू चाबल बीन रही थी एक रोज की बात बताए धाली से कुछ दाने उठा कर चिड़ियों को है दिया खिलाए वहू हो गई आग बबूला सास को जली कटी किह जाए सास दुखी हो कर पिचारी अपनी किस्तमत पर पच्छता इतना भी अधिकार नहीं है आख में आसूली आसुखाए पोती का भी बड़ी हो गई वोई स्कूल में पढ़ने जाए बहू रोज अपनी गुडिया को ताजा खाना रही खिलाए बहू रोज अपनी गुडिया को अपनी गुडिया को ताजा खाना रही खिलाए शासन ताजा भोजन मांगा बहू तांडब रही मचाए रोज तुझे क्या मुर्गा खिलाओ बासा खाना खाती नाए सुन सुन के ये अपने बहू से हर दिन दुबली होती जाए मां का दर्द न जाने बेटा किस से अपना हाल सुनाए अंदर अंदर तूट चुकी है कोई नहीं हम दर्द कहा एक दिना तो हिम्मत करके घर से बाहर चल की आए सलक किनारे बेट गई है जीवन से वो दुखी कहा दुख का पहाड तूटा दिल में आसूस के धमते ना दुख का पहाड तूटा दिल में असूस के धमते ना लोग वहां से गुजर रहे जो इस पर करुणा रहे दिखा दुखी भिकारी समझ कि सारे वैसे इसको देते जाए घंटे भर में घर को लोटे अपने जी को रही जुड़ाए अगले दिन फिर किट किट मच गई खाने की किलत किलाए बहु कोसती अपने पती को कभी सास को गुरा बताए तभी सास ने पेसे निकाले ठका बका सब हो जाए कहां से पेसे पाए माने बेटे से है रही बताए छोटा बेटा खड़ा है वाहर सारी घटना सुनता जाए छोटा बेटा खड़ा है वाहर छोटा बेटा खड़ा है वाहर सारी घटना सुनता जाए इसमें भी लालच आया है घर में ले गया मा को लिवाँ छोटी बहू भी चाल बाज थी सेवा का तो धोंग रचाए कुछ दिन पढ़िया खूब खिलाया बाद में नोटंकी दिखला बेटा उसको समझाता है वहू ए छोटी माने ना रोज बिठा देती मंदिर में और साम को घर ले आ जितने पैसे भी कि मिलते सास से पूरा ले चुडा वहाँ पे इसकी बड़ी बहुतो पती से अपने युध मचाए अपनी मा को ले आओ तुमें देवार पूरा माली उणाए अपनी मा को ले आओ तुमें अपनी मा को ले आओ तुमें देवार पूरा माली उणाए पती गया ना सास को लेने दोनों यहाँ पर पहुचे आओ बड़ी बहु ले जाने सास को देवार को ए रही सुना छोटी बहु भी अल गई देखो अम्मा सुन लो जाए ना बेहस हो रही है दोनों में दोनों की अम्मा की ला दोनों बहुए सेवा करेंगी हम दोनों की सास कहा दो घंटे से किच किच हो रही बात किसी को समझ नयाए अपने पटी से कहती दोनों अपनी अम्मा को समझाए अम्मा जो भी भीक मिलाती दोनों का हिस्सा की हिलाए अम्मा जो भी भीक मिलाती अम्मा जो वीवी के मिलाती दोनों का हिस्सा के हिलाए एक हाथ पकड़ा छोटे ने बेटा दूसरा लपक के आए हाथ दूसरा पकड़ा मा का अपनी मा को रहा मना याद कर रही तुझको गुलिया दादी दादी रही बुलाए बहु गिरी पेरो में फूरन सासू नखरे नहीं दिखाए घर तुमको चलना ही होगा हम तो तुमको लेने आए खासी आने लगी है मा को गला प्यास से सूका जाए पानी कोई नहीं पूछता बुढिया अम्मा थास्ती जाए काया पूरी बनी खंड हर अंग अंग तो हिलता जाए काया पूरी बनी खंड हर काया पूरी बनी खंड हर अंग तो हिलता जाए दोनों लण की हाथ पकड कर खीचा तानी रहे मचार पेसे का लालच दोनों को मा की चिंता उनको नार पहले से तूटी है डोकरी उस में ताकत नहीं कहाए बेटों की मकारी देखे के आज कलेजा भटा कहाए केसी है वो अलाद हमारी मेरी ममता जाने नाए मैंने इनको केसे पाला किसे अपना त्याग बताए तपक रही आगों से आशुन बेटे आशु देखे नाए बेटे के बल पैसे देखे अम्मा उनसे छूट न पाए बेटे के बल पैसे देखे बेटे के बल पैसे देखे अम्मा उनसे छूट न पाए भुटने लगाए दम अम्मा का वो धडाम से गिरी कहाँ इसे ना सक दुख वो बेटों का जिल्लत से छुटकारा पाए उन गया हंसा नील गगन में अब पिंजरा खाली के हिला देखो जब दोनों बेटों ने अपनी अम्मा बचिये ना एक दूसरे को दोनों अब दोसी कातल रहे बताए अपनी गलती कोई न माने ना दोनों बिल्कुल पच्चता जिस अम्मा ने पाला पोसा दिया है अपना दूद पिलाए पैसो की खा तिर बेटों ने नीद मोत की दिया सुलाए पैसो की खा तिर बेटों ने पैसो की खा तिर बेटों ने नीद मोत की दिया सुलाए अगर कोई एसे बेटे हो उन बेटों को हम चेताए मा का हाल करे जो येसा लोगे जीवन नरक बनाए मा को चाहे जितना सताओ माता तो देती है दुआए मा के अंदर छुपा ही श्वर वो करता है सक्चा न्याए जैसा तुम दियो हार करोगे वही बिधाता तुम्हे लोटाए जीवन का ये कड़वा सच है मात पिता को नहीं रोलाए अगर नहीं सेवा कर सकते इनका नाय अपमान कराए लिखान रंजन सेन ने आला संजो बगेल रही सुनाए संजो बगेल ने गादिया आला